नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में जो एक्सीडेंटल डेथ हो गई, जो सुसाइड हो गई, जो Crime Rate है, उनके अंदर हमें इंक्रीमेंट देखने को मिला है। एक तो सैलरी के अंदर इंक्रीमेंट मिलता है और अब यहाँ पर हमें Crime जो है उनके अंदर इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है, यानी जो इनके मामले हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। ये बात मैं नहीं बोल रहा हूँ, एक रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है NCRB के द्वारा। अब ये NCRB क्या होता है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, कब इसकी स्थापना की गई, इसकी फंक्शनिंग क्या क्या है, किसके अंडर ये काम करती है, क्यों इसको बनाया गया, क्या इसके पीछे पर्पस था, इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। साथ ही साथ हम जानेंगे कि जो एक्सीडेंटल डेथ हैं, जो सुसाइड हैं, Crime Rate हैं, वो क्यों बढ़ रहे हैं, पहले कितनी थी, अब कितनी हो गई हैं, कैसे इसको कम किया जा सकता है। इन तमाम बातों को बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं हम इस वीडियो में। तो पीडीएफ के लिए पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का कार्यक्रम। देखिए, NCRB इसका मतलब होता है National Crime Records Bureau, यानी कि ये रिकॉर्ड रखता है किस चीज़ के, बहुत सारे रिकॉर्ड रखता है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा इसका क्या क्या काम है, काम है। अब इसके द्वारा NCRB के द्वारा एक रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है, उस रिपोर्ट का नाम है accidental death and suicides in India report 2021। इस रिपोर्ट के अंदर महिलाओं के खिलाफ, महिलाओं के खिलाफ जो Crime है, जो सुसाइड है और जो Crime Rate है, इनके जो स्टैटिक्स हैं, इनके जो फिगर हैं वो या आंकड़े हैं वो दिए गए हैं। तो यानी तीन आंकड़े दिए गए हैं, यानी कि एक महिलाओं के खिलाफ जो अपराध है, एक जो आत्महत्या और एक Crime Rate, ये तीन आंकड़े हमें प्रस्तुत किए गए हैं इस रिपोर्ट में। तो एक एक करके हम बात करेंगे। सबसे हम पहले बात करते हैं कि महिलाओं के खिलाफ जो अपराध है वो कितने बढ़ गए हैं और क्या-क्या कारण है इनके बढ़ने के, कौन सा स्टेट ने टॉप किया है महिलाओं के खिलाफ अपराध के अंदर और कौन से स्टेट ने कम नंबर पाए हैं। तो इन सब चीजों को हम देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं कि नेशनल फिगर क्या कहते हैं। देखिए, महिलाओं के खिलाफ जो अपराध की जो दर होती है वो ऐसे मापी जाती है कि प्रति 1 लाख जनसंख्या पर घटनाओं की संख्या। वर्ष 2020 के अंदर मैं बात करता हूं, ये संख्या कितनी थी, 56.5% थी। ठीक है, प्रति 1 लाख जनसंख्या के ऊपर हम काउंट कर रहे हैं। दो हज़ार दो हज़ार बीस में कितनी थी, 56.5% जो महिलाओं के खिलाफ अपराध हुआ करते थे। 2021 में ये संख्या बढ़कर कितनी होगी, 64.5% होगी। ऑब्वियसली बढ़ा है यहां पर। अब इस 64, 64.5% को आगे फर्दर डिवाइड करते हुए कहा गया कि 31.8% वो महिलाएं हैं जिनके ऊपर जो Crime है वो कैसे, किसके द्वारा किया जाता है, उनके पति के द्वारा या फिर उसके रिश्तेदारों के द्वारा उसके ऊपर किया जाता है।
20.8% वो महिलाएं हैं जिनके ऊपर जो हमला जो किया जाता है उनको नीचा दिखाने के लिए, उनको अपमानित करने के इरादे से महिलाओं के ऊपर हमले होते हैं। 17.66% वो मामले हैं जिनके ऊपर हमें अपहरण का मामला में देखने को मिलता है और 7.40% वो मामले हैं जिनके अंदर हमें रेप देखने को मिलता है। तो ये आपके समझ में आ गया होगा कि पहले कितने थे, अब कितने हो गए हैं। अगर हम इनको भी अगर फर्दर डिवाइड करें तो कहाँ सबसे ज़्यादा Crime हमें देखने को मिल रहा है महिलाओं के खिलाफ। अब राज्य की बात करते हैं, किस राज्य ने टॉप किया है। तो देखिए टॉप करने में सबसे उच्च दर, हाई Crime Rate जो प्राप्त की है वो है असम, 168.3%। इसके बाद आता है ओडिशा, ओडिशा, हरियाणा, तेलंगाना, राजस्थान, ये स्थान जो हैं कहें कि महिलाओं के खिलाफ जो अपराध करने में टॉप फाइव रहे हैं। राजस्थान में महिलाओं के खिलाफ जो अपराध के मामलों में वास्तविक संख्या में तो मामूली सी कमी देखी गई है, जबकि तीन राज्य ओडिशा, हरियाणा, तेलंगाना, यहाँ पर तो वृद्धि ही हुई है बहुत ज्यादा। वर्ष 2021 में दर्ज मामलों में वास्तविक संख्या के संदर्भ में उत्तर प्रदेश शीर्ष पर है। इसके बाद क्रमशः राजस्थान आता है, फिर महाराष्ट्र आता है, पश्चिम बंगाल आता है, उड़ीसा आता है। नागालैंड जो है पिछले तीन सालों में पिछले तीन सालों में महिलाओं के खिलाफ अपराध में सबसे कम मामले दर्ज किए गए, यानी नागालैंड ने सबसे कम नंबर प्राप्त किए और इसलिए विजेता नागालैंड होता है। मतलब काम करने की और भी ज़्यादा जरूरत है कि यहाँ पर जो है महिलाएं जो है वो सेफ फील करें और अपने सही ढंग से जो उनको शिक्षा लेनी है, उनको जो काम करना है वो आसानी से वो कर सकें। तो यहाँ कहीं ना कहीं महिलाओं, अब अगर नागालैंड के बारे में अगर जानते हैं तो वहाँ पर आप देखेंगे एक आपने वर्ड सुना होगा पितृसत्तात्मक। हमारे देश में काफ़ी बार ये शब्द बोला जाता है पितृसत्तात्मक सोसाइटी है, पेट्रियार्कल। लेकिन जो नागालैंड है वहाँ पर मातृसत्तात्मक, क्योंकि वहाँ पर महिलाओं को बहुत ऊंचा दर्जा दिया जाता है, तो एक तरीके से वहाँ पर कम मामले में देखने को मिलते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देखिए काफ़ी सारे ऐसे राज्य हैं जहाँ पर महिलाओं के खिलाफ काफ़ी ज़्यादा मामले हैं जो वो हमारे सामने आ भी रहे हैं और जिनके अंदर आ भी रहे हैं वहाँ पर वृद्धि भी हो रही है। अब केंद्र शासित प्रदेश में बात करें जो यूनियन टेरिटरी में, तो नन ऑफ देन भाई दिल्ली आता है इसके अंदर टॉप कर। तो दिल्ली ने यहाँ पर फिर से टॉप कर लिया 2021 में महिलाओं के खिलाफ जो है सबसे उच्च दर जो इसने प्राप्त की है 147.6% की, बहुत ज़्यादा बढ़िया। फिर शहरों की अगर बात करें तो जयपुर में सबसे अधिक 194% से भी अधिक दर थी। इसके बाद दिल्ली आती है, इंदौर आता है, लखनऊ आता है, चेन्नई और कोयम्बटूर दोनों जो है इस दर में सबसे कम थी। इन शहरों की वास्तविक संख्या में दिल्ली वर्ष 2021 में 13,892 से सबसे ऊपर है। इसके बाद मुंबई, बेंगलुरु और हैदराबाद का स्थान आता है।
अब बात करें कि घरेलू घरेलू हिंसा और दहेज से होने वाली मौतों के ऊपर। देखिए, घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत वर्ष 2021 में देश में केवल 507 मामले दर्ज किए गए थे, जो महिलाओं के खिलाफ अपराध के कुल मामलों का 0.1% है। सबसे अधिक मामले जो हैं कहां पर हमें देखने को मिले थे? केरल के अंदर 270 मामले हमें दर्ज किए थे। 2021 में दहेज के हत्या के छह मामले दर्ज किए गए थे, जिनमें सबसे अधिक ऐसी मौतें उत्तर उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश है यहाँ पर, उत्तर प्रदेश लिखना भूल गया मैं, बिहार के, बिहार में दर्ज की गई थी। यूपी और बिहार के अंदर सबसे ज्यादा मामले हैं जो दहेज के कारण हत्याएं हो गई हैं महिलाओं की। और अब बात करते हैं कि Suicide Rate क्या कहती है हमारे देश के अंदर। आप जानकर हैरान हो जाएंगे, जो सुसाइड करने वाले हैं उनकी संख्या सबसे ज्यादा किनकी है? जो दैनिक वेतन भोगी हैं, डेली वेजर्स जो होते हैं, यानी कि आप जो देखते हैं ना दिहाड़ी मजदूरी करने वाले, जो दिहाड़ी मजदूरी करने वाले जो लोग हैं वो ज्यादा आत्महत्याएं कर रहे हैं। अब देखिए 2021 में आत्महत्याओं पीड़ितों के बीच दैनिक वेतन भोगी यानी जो डेली वेजर्स हैं उनका सबसे बड़ा परसेंटेज रहा है। बयालीस हजार चार आत्महत्याओं में 25.6% के लिए जिम्मेदार। अब यहां देखिए बयालीस हजार टोटल मौतें मतलब कि सुसाइड करने वालों की हुई, ये परसेंट कितना है? 25% है। कुल कितनी हुई? एक लाख चौसठ हजार तैंतीस, यानी एक क्वार्टर, एक चौथाई हिस्सा तो भैया सुसाइड का जो है वो जो डेली वेजर्स हैं वही लेके चले गए। आत्महत्याओं में दिहाड़ी मजदूरों की मृत्यु का हिस्सा पहली बार क्वार्टर तक पहुंच गया है, 25% से भी ज्यादा। राष्ट्रीय स्तर पर आत्महत्याओं की संख्या में 2020 से 2021 तक 7.17% की वृद्धि हुई है। यानी समझ लीजिए समझ लीजिए कि 2020 में अगर 100 लोग डेथ किया करते थे तो 2021 में अब 107 लोग डेथ करने लग गए हैं। हालांकि इस अवधि के दौरान जो दैनिक वेतन भोगी समूह की आत्महत्या करने वालों की संख्या में 11.52 इसकी इतनी परसेंट जो है वो वृद्धि हुई है। यानी डेली वेजर्स के लिए बहुत ज़्यादा एक टफ टाइम हम कहेंगे जो सुसाइड वो कर रहे हैं। तो आप देखिए स्पेशल उनके लिए रिपोर्ट यहाँ पे, the number of suicide by daily wagers, इनकी संख्या में आप वृद्धि देखिए कितनी हो गई है। 2014 के अंदर हम बात करते हैं 15,735, 2021 में आते आते लगभग जैसे इसका ट्रिपल हम कह सकते हैं, 15 को अगर हम 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 45, लगभग लगभग 3 गुना जो है वृद्धि हो चुकी है 2021 में आते आते, 2014 से 2021, 7 सालों के अंदर। अब कृषि क्षेत्र के अंदर बात करते हैं कि जो कृषि के अंदर जो फार्मर्स हैं उनके ऊपर कितना असर पड़ रहा है, वो कितनी आत्महत्याएं वहां पर हमें दर्द देखने को मिलती हैं। तो कुल दर आत्महत्याओं में कृषि क्षेत्र में जो लगे लोग, लगे जो व्यक्ति हैं उनकी जो हिस्सेदारी है 2021 के दौरान 6.6% थी। मान लीजिए 100 लोगों ने डेथ की 2021 में तो छः, साढ़े छः परसेंट यानी लगभग लगभग 7 लोगों जो डेथ की गई है या उनकी जो सुसाइड उन्होंने किया है वो कृषि के काम में लगे हुए थे, यानी वो फार्मर्स थे।
आप आपके सामने रिपोर्ट भी है कि डेली वेजर्स में आप देखिए 2020 में कितनी थी, 2021 में कितनी हो गई, परसेंटेज देखिए कितना इंक्रीमेंट हो गया। और आप देखिए कुल टोटल शेयर कितना है इनके पास, भाई share of in total suicide in 2021, 100% death के अंदर 100% अगर सुसाइड हुई है भारत के अंदर तो 100% में 25% तो अकेला डेली वेजर्स लेके बैठा हुआ है। अदर पर्सन आ जाते हैं उनके अंदर forty four point, fourteen point four percent आते हैं। हाउस वाइफ भी इसके अंदर 14.1% है। सेल्फ एम्प्लॉयड जो खुद का बिजनेस कर रहे हैं 12.3% है। प्रोफेशनल सैलरी जो हाई सैलरीज पाते हैं वो 9.7% है। अनएम्प्लॉयड पर्सन जो है 8.4% है। स्टूडेंट्स इनके अंदर आते हैं 8% है। काफ़ी बड़ी संख्या आती है। आप देखिए 12,526 से बढ़कर 13,089 जो स्टूडेंट्स हैं अब हो गए हैं। इनके अंदर वृद्धि हमें देखने को मिली है 4.49% की। Person engage in farming sector के अंदर हम देखते हैं 6.6%, मतलब 2020 में जो किसानों ने या फिर कहें कि जो खेती के काम में जो लोग लगे हुए थे 10,677 लोगों ने डेथ या आत्महत्या उन्होंने कर ली थी। आज कितनी होगी? 10,881। इतनी अब कितना इंक्रीमेंट हुआ? 1.91% का। रिटायर्ड जो पर्सन है उनके अंदर भी हमें देखने को मिलता है 0.9%। आप यहाँ पे आपके सामने टोटल परसेंटेज यहाँ निकल कर आता है 100%। तो ये देखिए ये आंकड़े आपके सामने कितना कुछ बयान कर देते हैं कि कहाँ कहाँ पर काम करने की जरूरत है। और ये जानना जरूरी है कि क्यों हो रही है ये डेथ, ये क्यों सुसाइड कर रहे हैं, क्या इनको काम नहीं मिल पा रहा है, क्या इतनी अर्निंग नहीं हो पा रही है, कितना इनके ऊपर बर्डन है, इकोनॉमिक बर्डन कितना है। तो इन तमाम चीज़ों को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तब पेशे के अनुसार अगर मैंने सबके सामने आप कुछ आंकड़े रख भी दिए हैं कि 16.73% की उच्च वृद्धि दर जो सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन है वहां में भी देखने को मिल रही है। अनएम्प्लॉयड पर्सन की अगर मैं बात करूं तो आत्महत्या के मामले में गिरावट हमें देखने को मिली है। 2020 में 15,652 से 12.38% की गिरावट के साथ 2021 में 13,714 जो सुसाइड जो है वो बेरोजगार लोगों ने, जो अनएम्प्लॉयड पर्सन है उन्होंने सुसाइड की, यानी ऑब्वियसली इसके अंदर डिक्लाइन तो देखने को मिला है। अब आत्महत्या के क्या कारण है, क्यों कर रहे हैं? तो 33.2% यानी 100% अगर सुसाइड हुई है उसमें से 33.2% जो सुसाइड जो है उनके अंदर क्यों की गई है? पारिवारिक समस्याओं के कारण। 4.8% विवाह संबंधी समस्याएं उनके सामने, 18.6% बीमारी के कारण। तो इतनी हमारे सामने तो ये आंकड़े निकल कर आते हैं। राज्य के अंदर हम बात करें कि स्टेट में किस स्टेट ने टॉप किया, तो देखिए यहाँ पर टॉप करने वाले हैं 2021 रिपोर्ट के अकॉर्डिंग सुसाइड के मामलों में जो टॉप किया है वो है महाराष्ट्र, सबसे ऊपर है। इसके बाद तमिलनाडु आता है, फिर मध्य प्रदेश आता है। 2021 में देश भर में जो दर्ज आत्महत्याओं की कुल संख्या में महाराष्ट्र का योगदान 13.5%।
अब केंद्र शासित प्रदेशों में ऑब्वियसली भैया दिल्ली कहाँ कम रहने वाला है, महिलाओं के मामले में भी दिल्ली है और सुसाइड के मामले में भी दिल्ली है। सबसे अधिक 2840 आत्महत्याएं, कितना ज़्यादा इंक्रीमेंट हमें देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं कि what are the reports finding on the crime rate, crime rate कितना बढ़ रहा है भारत के अंदर। तो देखिए पहले हम जान लेते हैं कि बलात्कार, Kidnaping, बच्चों के खिलाफ अपराध, डकैती यानी लूटमार, ये जो रजिस्टर्ड जो Crime है वो भारतवर्ष में 2021 में फिर से बढ़ गए हैं। फिर से बढ़ गए हैं क्या मतलब? 2020 19-20 में आपको पता है लॉकडाउन लगा, लॉकडाउन लगने के कारण क्या हुआ, इन अपराधों में बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिली थी। हत्या के मामलों में 2020 में भी कमी नहीं आई थी, 2021 में भी और बढ़ रहे हैं। हाँ, कुछ एक मामलों में 2020 में कमी आ गई थी क्योंकि लॉकडाउन लगा हुआ था, तो लॉकडाउन में लोग बाहर से नहीं, नहीं निकल रहे तो डकैती वैसे नहीं होनी थी, बच्चों के खिलाफ मामले जो थे या फिर Kidnaping जो थी वो ऑब्वियसली कम हो गई थी। लेकिन जो किसी की डेथ कर देना, किसी को मार देना, ये जो 2020 में ये तो कम नहीं हुए थे और 2021 में तो और बढ़ गए हैं। अब देखिए बलात्कार के मामलों के ऊपर हम बात करते हैं। देखिए थर्टीन पॉइंट थर्टीन परसेंट वृद्धि दर हमें देखने को मिली है 2020 में अट्ठाईस हज़ार छियालीस। राजस्थान में वर्ष 2021 में बलात्कारों में जो सबसे ज़्यादा हाई रेट देखने को मिली है 16.4% की। वास्तविक संख्या में 6,337 मामले जो है वो शीर्ष स्थान पर राजस्थान रहा है बलात्कार के मामलों में। अपहरण के मामले में बात करूं 20% की वृद्धि दर देखने को मिली है। हत्या के मामलों में बात करूं तो 2021 में उनतीस हज़ार दो सौ बहत्तर मामलों से बढ़कर, मतलब कहाँ थे दो हज़ार उनतीस हज़ार एक सौ तिरानवे से बढ़कर 2020 में कितने थे 29,193, 2021 में कितने हो गए 29,272। अब कहें कि थोड़ा सा बढ़ा है, अरे थोड़ा सा बढ़ा हो या ज़्यादा बढ़ा हो, बढ़ा तो है, लोग मारे जा रहे हैं यहाँ पर। उत्तर प्रदेश राज्य में हत्या के साथ सबसे अधिक मामले दर्ज किए गए हैं। उसके बाद बिहार आता है, फिर महाराष्ट्र का स्थान आता है। बच्चों के खिलाफ अगर मैं बात करूं Crime रेट की, कोविड से संबंधित प्रतिबंध के कारण जो है 2020 में ऑब्वियसली गिरावट तो हमें देखने को मिली थी, लेकिन जैसे ही कोविड का जो लॉकडाउन है वो हटा, 2021 में 1.49% परसेंट क्या लाख, 1.49 लाख, एक लाख उनचास हजार मामले दर्ज किए गए। 2019 में 1,48,000 थे। देखिए बढ़ गया, जैसे ही कोविड हटा बढ़ गया यहाँ पर। केरल, मेघालय, हरियाणा, मिजोरम, इसके बाद सिक्किम, बच्चों के खिलाफ जो सेक्सुअल जो Crime है यहाँ पर सबसे अधिक रहा है, केरल टॉप कर रहा है यहाँ पे। इसके बाद कोविड के कारण जो मामले हमारे सामने आए थे, ऑब्वियसली 188 जो धारा है, यहाँ कहेंगे आईपीसी का सेक्शन 188 अब यहाँ पर ये पब्लिक सर्वेंट के द्वारा लागू किया जाता है। अब इसका उल्लंघन करने के खिलाफ उनको आईपीसी के अंदर ही जो है वो हिरासत में लिया जाता है। अब क्या होता है 2021 में इसमें वृद्धि, मतलब 2020 में 19 में यहाँ पर वृद्धि थी, क्योंकि वहाँ पर कोविड का नॉर्म्स जो है या कंडीशन जो है वो लागू थी। अगर कोई व्यक्ति बिना मास्क के बाहर निकल रहा है, बिना वजह का बाहर निकल रहा है, झुंड में बाहर निकल रहा है, तो उनको पकड़ा जाता था। आपने बहुत सारी वीडियोस भी ऐसी देखी थी, बहुत सारी वीडियो वायरल भी हुई थी। तो यहाँ पर उस वक्त जो मामले थे वो बहुत ज़्यादा थे जो कोविड नाइन्टीन का उल्लंघन कर रहे थे। अब ये रिपोर्ट ये कहती है कि अब वो मामले कम हो गए, ऑब्वियसली कम हो गए हैं, क्योंकि जो कोविड नाइन्टीन के जो आपने जो नॉर्म्स है, कंडीशन है, वो ख़त्म कर दिए। अब लोग बिना ही मास्क के घर से बाहर निकल रहे हैं, कोई कंपलसरी उनके लिए नहीं है, तो ऑब्वियसली वो उल्लंघन तो क्या करेंगे। अब आप फिर से कह दीजिए कि मास्क बाहर निकल, बाहर लग, मतलब मास्क लगा के आपको घर से बाहर निकलना है, झुंड में आप बाहर नहीं निकलेंगे, तो देखिए मामलों के दर्ज, मामलों में कितनी ज़्यादा इंक्रीमेंट हो जाएगा। पहले क्या था इन मामलों में, देखिए 2020 में ये मामले कितने थे, 6.12 लाख थे, 50% की कमी आई है 2021 में, 3.22 लाख हो गए। ऑब्वियसली कम तो इसीलिए हुए ना कि वो जो कंडीशन है वो हल्की कर दी गई, उनको कम कर दिया गया या फिर कहीं कि लगभग ख़त्म ही कर दी गई, तो ऑब्वियसली मामलों में तो कमी आनी ही थी। अब बात करते हैं कि NCRB क्या है। देखिए NCRB यानी National Crime Records Bureau, इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखना। नई दिल्ली में NCRB का मुख्यालय, नई दिल्ली में इसका मुख्यालय, इसकी स्थापना 1986 में गृह मंत्रालय यानी होम मिनिस्ट्री के तहत। ध्यान रखना किसके तहत, होम मिनिस्ट्री के तहत ये आती है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। अब इसके अंडर ये काम करती है। अब इसकी स्थापना जो है राष्ट्रीय पुलिस आयोग, नेशनल पुलिस कमीशन और एमएचए की टास्क फोर्स 1985 में, इनके सलाह पर इसकी जो है वो स्थापना की गई थी। ये वन, वन डे एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि एनसीआर, NCRB की स्थापना कब की गई थी, ये किसके अंडर काम करता है। अब बात करते हैं इसके क्या-क्या काम है। देखिए NCRB का जो काम होता है, अभी आपने इसके नाम को अगर ध्यान से सुना हो तो रिकॉर्ड, रिकॉर्ड रखना होता है, रिकॉर्ड रखता है हमारे देश में किन किन चीज़ों का, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। देखिए ये जो ब्यूरो है मेंटेन करता है national database of sexual offencer, और इसको शेयर करने का काम करता है स्टेट के साथ, यूटी के साथ, डेली बेसिस पे कि भाई आपके यहाँ पर डेली बेसिस मतलब कि जरूरत पड़ने पर रेगुलर बेसिस पे हम कह सकते हैं कि भाई आपके यहाँ पर इतना Crime बढ़ रहा है, महिलाओं के खिलाफ इतना Crime बढ़ रहा है, यहाँ सुसाइड बढ़ रही है, तो ये सारे काम इसका होता है NCRB का। और NCRB को ऑनलाइन साइबर अपराध रिपोर्टिंग पोर्टल के तकनीकी यानी टेक्निकल और उसके ऑपरेशन फंक्शन को, भाई यहाँ पर देखिए, यहाँ ध्यान रखना, ये केंद्रीय नोडल एजेंसी के रूप में भी इसको रजिस्टर किया गया है, डिजाइन किया गया है, जिस पोर्टल पर कोई भी नागरिक शिकायत दर्ज करा सकता है। चाइल्ड पोर्नोग्राफी या बलात्कार, सामूहिक बलात्कार जैसे ये जो जघन्य अपराधों के संबंध में सबूत के तौर पर वीडियो अपलोड कर सकता है। आपने देखा हो अभी फिलहाल ये तो हो गया हमारे सामने। हम देखते हैं कि ट्विटर का कैसे यूज किया जा रहा है। अभी एक सेशन करूंगा कि कैसे आज की डेट में जो पब्लिक सर्वेंट है, सिविल सर्वेंट है, उनका सोशल मीडिया के प्रति कैसा रवैया और कैसे उनको बेनिफिट हो रहा है, कैसे उनको नुकसान हो रहे हैं। तो यहाँ पर इन्होंने एक ऐसा पोर्टल डिजाइन कर रखा है NCRB में कि अगर कोई ऐसी वीडियो, ऐसी कोई क्लिप है जो ये सबूत एविडेंस के तौर पर है कि वहाँ पर बच्चों के साथ, बच्चों के खिलाफ या फिर पोर्नोग्राफी ये सब किए जा रहे हैं, बलात्कार किए जा रहे हैं, सामूहिक बलात्कार, तो अगर वो क्लिप जो है वो वहाँ पर रिकॉर्ड, एविडेंस के तौर पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये सब चीज़ें हो सकती हैं। अब इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के क्रियान्वयन की जिम्मेदारी भी NCRB को दी गई है। आईसीजेसी, आईसीजेएस देश में आपराधिक न्याय प्रदान करने के लिए प्रयोग की जाने वाली मुख्य आईटी प्रणाली के एकीकरण को सक्षम करने के लिए एक राष्ट्रीय मंच है। यह प्रणाली जो है वो पांच स्तंभों जैसे पुलिस के लिए अपराध और आपराधिक ट्रैकिंग और नेटवर्क सिस्टम के माध्यम से, फोरेंसिक लैब के लिए ई फोरेंसिक, न्यायालयों के लिए ई कोर्ट और जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर्स हैं उनके लिए ई प्रोसिक्यूशन और जो जेल है उनके लिए ई जेल को एकीकृत करने का प्रयास करता है। और जो NCRB का जो मेजर पब्लिकेशन कौन-कौन सी आती है उनके ऊपर एक बार नजर डाल लेते हैं। एक तो भारत के अंदर अपराध कितने हो रहे हैं इसके ऊपर भी पब्लिकेशन करती है। और आज हम पढ़ रहे हैं एक्सीडेंटल डेथ और आत्महत्याएं, इसके ऊपर इसने रिपोर्ट प्रस्तुत की। जेल के भी आंकड़े प्रस्तुत करती है कि जेल में क्या-क्या हाल है, कैसे कैसे वहां पर इंप्रूवमेंट की जानी चाहिए, इंप्रूवमेंट की या फिर वहां के आंकड़े प्रस्तुत किए जाते हैं, स्टैटिक्स प्रस्तुत किए जाते हैं। भारत में लापता महिलाओं और बच्चों के ऊपर रिपोर्ट, ये जो प्रमुख मेजर प्रकाशन जो वो NCRB के आ जाते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो सेशन है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि NCRB क्या है, भारत के अंदर किस सेक्टर या फिर किस सेक्टर की क्या बोल रहा हूँ, कहाँ पर जो है वो, अ, डेथ जो है वो सबसे ज़्यादा हो रही हैं, सुसाइड भारत के अंदर किस में डेली वेजेस के अंदर सबसे ज़्यादा हो रही हैं, कौन से लोग जो हैं वो सुसाइड कम कर रहे हैं, कौन ज़्यादा कर रहे हैं। तो इन तमाम बातों को मुझे लगता है कि आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया होगा तो ये चीज़ मुझे कैसे समझाएंगे, तो लाइक करके वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर भी कर सकते हैं इस वीडियो को। साथ ही साथ पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता ही चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.